नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Patharughat या Patharughat Uprising के बारे में। ये Assam की एक जगह है जहां पर अठारह सौ चौरानवे में, 1894 में अंग्रेजों के द्वारा कई किसानों की हत्या करी गई थी। एक peaceful protest था जिस पर गोलियां चलवा दी गई। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में इस तरह की कई अपराइजिंग्स हैं जो हमारे इतिहास की किताबों में नहीं पढ़ाई जाती, लेकिन ये न्यूज़ में रहती हैं ड्यू टू सम रीज़न, तो फिर उनके एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हमें इस तरह के अपराइजिंग्स के बारे में जो ब्रिटिश हुकूमत के अगेंस्ट हमारे लोगों ने, अ, इतने सारे सेक्रीफाइसेस किए हैं, उनके बारे में वैसे भी जानकारी होनी चाहिए। तो लेकिन अभी Patharughat जो है वो न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि 28 जनवरी को Assam के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने खुद Patharughat में जो स्मारक है वहां पर जाकर श्रद्धा सुमन अर्पित किए और वहां पर किसानों के लिए एक सेंटर भी खोला गया। तो ये वाला जो लेटेस्ट, अ, इवेंट हुआ था ये काफ़ी बड़े स्तर पर हुआ था। हर साल होता है 28 जनवरी को वहाँ पर इवेंट, लेकिन इस बार खुद मुख्यमंत्री वहाँ पर आए थे तो काफ़ी बड़े स्तर का इवेंट था और इसीलिए ज़्यादा न्यूज़ में भी था। अब आगे बढ़ने से पहले आपको एक तो ये पता होना चाहिए कि Patharughat की लोकेशन क्या है। तो देखो सिंपल सा है, आपको याद रखना है कि Guwahati से 60 किलोमीटर दूर है। डिस्ट्रिक्ट का नाम याद रख लो, that would be more than enough. Darrang district है, वो भी Assam पीसीएस वालों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दरांग डिस्ट्रिक्ट है, Guwahati से लगभग 60 किलोमीटर की दूरी है। ये है Guwahati, approximately 60 kilometres. It is on the north bank of river Brahmaputra, north bank of the Brahmaputra river, बिल्कुल नदी के किनारे नहीं है, थोड़ा सा दूर है, ठीक है। दरांग डिस्ट्रिक्ट, Patharughat जगह का नाम है। अब Pathfinder Unacademy प्लेटफॉर्म का एक हिस्सा है और Unacademy प्लेटफॉर्म पर आप UPSC सिविल सर्विसेज एग्जाम की preparation कर सकते हैं। यहाँ पर देश के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा कई फ्री क्लासेस रोज डेली आप देख सकते हैं। और इन क्लासेस के साथ साथ ही अगर आपको अन्य फीचर्स का भी लाभ उठाना है, जैसे कि live test, quizzes, structured courses और unlimited access to all the educators, all the classes, तो आपको एक Subscription परचेस करना होगा। तो अगर आप ias एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसके अलावा अन्य एग्जाम्स की भी तैयारी करना चाहते हैं, सभी के लिए आपको यहाँ पर Subscription अवेलेबल है। आपको इन कोर्सेज पर 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप MAHIPAL कोड यूज करते हैं। तो मान लो कि आप एमपीपीएससी, मध्य प्रदेश पीसीएस की तैयारी करना चाहते हैं, तो यहाँ पर एक साल का Subscription आपको 8,800 नहीं बल्कि MAHIPAL कोड यूज करने के बाद आपको 7,900 रुपये का पड़ेगा। फ्लैट 10% डिस्काउंट होगा सभी कोर्सेज पर अक्रॉस द बोर्ड। तो इसको आप याद रखिएगा, इस कूपन कोड को। और अगर आप सिविल सर्विसेज एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप Unacademy प्लस Subscription ले सकते हैं। यहाँ पर दो तरह के कोर्सेज हैं, प्लस और आइकॉनिक। आइकॉनिक में आपको एक पर्सनलाइज्ड मेंटोर मिलेगा जो आपको जीएस मेंस आंसर राइटिंग की preparation करवाएंगे, आपके आंसर्स वगैरह चेक करेंगे। उसके अलावा आपको डे टू डे कोई भी प्रॉब्लम आती है गाइडेंस से संबंधित, पढ़ाई से संबंधित, तो उसको भी सॉल्व किया जाएगा। तो यहाँ पर जो 2 साल का Subscription है वो आपको 1,15,000 नहीं बल्कि MAHIPAL कूपन कोड यूज करने के बाद 1,04,000 रुपये का पड़ेगा। और जो प्लस कोर्स है that would cost you for 2 years 72,000, लेकिन इसमें भी आप 10% डिस्काउंट पाएंगे अगर आप कूपन यूज करते हैं MAHIPAL, 64,000 rupees for 2 years. Exam की साइकिल थोड़ी सी लंबी है, एक साल यूपीएससी के एग्जाम में लग जाता है एग्जाम कंडक्ट होने में, और एक साल आपको तैयारी में लगेगा अप्रॉक्सीमेटली। तो इसीलिए 2 साल का कोर्स लेना हमेशा प्रेफरेबल है, नहीं तो एक साल का कोर्स भी आप ले सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द, stage where you are right now. CSE optional की तैयारी भी आप Unacademy प्लेटफॉर्म के माध्यम से कर सकते हैं। ऑप्शनल के लिए आपको 27,500 नहीं बल्कि 10% डिस्काउंटेड प्राइस पे करना है after using the coupon code. और अगर आप बंडल्ड कोर्सेज लेते हैं तो आपको इस पर थोड़ा सा प्राइस का बेनिफिट मिलेगा। तो आप इंडिविजुअल कोर्सेज लेने की बजाय जीएस ऑप्शनल दोनों को मिलकर पढ़ मिलकर पढ़ना चाहते हैं तो फिर आप इस तरह के कोर्स को अवेल कर सकते हैं फॉर ट्वेल्व मंथ्स और ट्वेंटी फोर मंथ्स। अब 28 जनवरी 2021 को Assam सरकार ने एक बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया था, कृषक शहीद दिवस प्रोग्राम। ये पथरी घाट या Patharughat, Patharughat दोनों एक ही नाम है। कई जगह Patharughat लिखा रहता है, लेकिन अभी कई जगह पथरी घाट भी लिखा हुआ मैंने देखा। अगर कोई Assam से है और उस एरिया से है तो मुझे स्पेसिफिकली कमेंट में बताओ कि लोकल लोग क्या कहते हैं, पथरी घाट कहते हैं या Patharughat, which is the preferred name, क्योंकि दोनों ही नाम मुझे इंटरनेट पर दिखे जहां तक मैंने सर्च किया, न्यूज़ आर्टिकल्स में भी दोनों यूज़ किए गए हैं। तो ये दरांग डिस्ट्रिक्ट में है Assam में। तो यहाँ पर Assam के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल खुद गए थे। इन्होंने जो किसान शहीद हुए थे इस Patharughat Uprising में उनको श्रद्धांजलि दी। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो Patharughat Uprising थी ये किसानों के द्वारा करी गई थी। तो सीएम ने इनके सैक्रिफाइस को, वैलर को याद किया और अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। उसके साथ साथ कई सारे प्रोग्रेसिव फार्मर्स को यहाँ पर फेलिसिटेट किया गया और एक एग्रीकल्चरल सेंटर की भी शुरुआत करी गई, which is an integrated training and skill development centre. तो यहाँ पर किसानों को नई स्किल्स सिखाई जाएंगी खेती से, किसानी से रिलेटेड। ओके, तो अगेन ये वाला मैप है, मंगलदई आप याद रख सकते हैं, मंगलदई के पास में ये जगह है पथरी घाट या Patharughat. अब देखो 1826 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने Assam को अपने अंडर में लिया था, एनेक्स किया था। उसके बाद इन्होंने सर्वे करना शुरू किया, ज़मीन का सर्वे शुरू होता है पूरे स्टेट में, और सर्वे करने के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने land taxes इंपोज करने शुरू किए। अब टैक्सेस तो देखो हमेशा से हर राज्य में देने पड़ते थे, चाहे कोई भारत के राजा हो चाहे विदेशी आक्रमणकारी हो, सबने आकर टैक्स लगाया है। अंग्रेज भी कोई अलग नहीं थे, उन्होंने भी टैक्स लगाया, लेकिन अंग्रेजों के टैक्सेस बहुत ज़्यादा होते थे। इसीलिए ईस्ट इंडिया कंपनी इतनी नोटोरियस थी, क्योंकि देखो इंसान को तो टैक्स देना है, टैक्स तो हम आज भी देते हैं, आज़ाद भारत में भी देते हैं, लेकिन टैक्स का जो रेट है वो रीजनेबल होता है, है ना। उस समय क्या था, ये जो अंग्रेजी सरकार ने उस समय land taxes लगाए ये बहुत ज़्यादा थे, पहले से कई जगह तो डबल डबल टैक्स कर दिया गया था। तो उनको या तो ये टैक्स देना है इन काइंड और provide a service in lieu of cash. अगर आप पूरा कैश नहीं दे सकते या अनाज नहीं दे सकते तो आप अपनी सर्विस प्रोवाइड करो। तो उस तरह से ये जो तरीका था ये किसानों को शोषित करने वाला तरीका था। 1893 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जब टैक्स को इंक्रीज किया बाय सेवन टू एट्टी परसेंट, जब 70 से 80% की वृद्धि करी गई, तो उस वक्त फाइनली Assam के किसानों ने कहा कि अब बहुत हो गया है, अब हमें ऑर्गेनाइज करके कुछ करना पड़ेगा। तो याद रखिए ये वो समय था जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी तो थी कहां पर, बॉम्बे में, लेकिन Assam वसम में कहीं पर नामो निशान नहीं था कांग्रेस का। There was no organised political party in Assam.
केवल किसानों ने खुद अपने स्तर पर रायज मेल नाम की ऑर्गेनाइजेशंस एक तरह से एक कन्वेंशन करना शुरू किया। रायज मेल का मतलब है कि किसान इकट्ठे हो रहे हैं, मेल हो रहा है, उनका एक जगह पर गैदरिंग हो रही है, इसको रायज मेल कहा जाने लगा। तो जगह जगह पर किसान इकट्ठा होने लगे, पीसफुल कन्वेंशन होने लगा और ये पूरी तरह से डेमोक्रेटिक एक तरह की गैदरिंग थी। यहाँ पर कोई हथियार नहीं था, कोई वायलेंस नहीं था, किसी भी तरह से किसान हिंसा की बात नहीं करते थे, बस आपस में बैठकर ये डिस्कस करते थे कि टैक्सेस बढ़ गए हैं और हमें टैक्सेस कम करवाने चाहिए। लेकिन जो ब्रिटिश हुकूमत है उसको लगता था कि ये जो रायज मेल हो रहे हैं, these are a breeding ground for sedition, यानी कि यहाँ से ही देश विरोध होगा। देश कौन सा? ब्रिटिश राज, उसका विरोध यहाँ पर शुरू होना हो जाएगा। इन, अ, मीटिंग्स के माध्यम से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ सकती है आगे ब्रिटिश गवर्नमेंट को, तो इसीलिए इन पर क्रैकडाउन करना शुरू कर दिया गया। अठारह सौ चौरानवे में 28 जनवरी की तारीख थी जब इसी तरह की एक बड़ी गैदरिंग Patharughat में हो रही थी और उस समय ब्रिटिश ऑफिसर्स ने एक लाठीचार्ज किया, जिसके बाद फायरिंग भी करी गई और उसमें कई किसान मारे गए। तो ऑफिशियल कैजुअलिटी सोर्स जो उस समय बताया गया था वो केवल 15 था, लेकिन ये देखो ये ऑफिशियल ब्रिटिश गवर्नमेंट का सोर्स है, तो वो तो जलियांवाला बाग में भी बताते हैं कि केवल 200-300 लोगों की डेथ हुई थी, ऐसा नहीं था। 15 यहाँ पर अंग्रेजों ने बताया था। जो एक्चुअल Assam के, अ, जो हिस्टोरियंस हैं या फिर Assam में जो इसकी स्टोरी बताई जाती है उसके अनुसार एटलीस्ट 140 टू 150 किसान यहाँ पर मारे गए थे। कई जगह इसके कई सोर्सेस में और ज़्यादा इसमें संख्या बताई गई है, बट हाँ इतने तो कॉमनली बताए जाते हैं कि 150 के आसपास किसान यहाँ पर मारे गए थे और ये सभी निहत्थे किसान थे। इस बात को अब मैं बार बार स्ट्रेस कर रहा हूँ कि ये कोई आंदोलनकारी वैसे नहीं थे कि हथियार उठाकर बैठे थे गवर्नमेंट के सामने, ये निहत्थे किसान थे जिन पर लाठियां बरसाई गई और फिर गोलियां भी चलवाई गई थी। तो इसको भारत के आज़ादी के इतिहास में एक इंपॉर्टेंट इवेंट माना जाता है जिसको रिकॉर्डेड हिस्ट्री में स्थान नहीं मिला। तो आज हम पढ़ते हैं चौरी चौरा के बारे में, जलियांवाला बाग के बारे में, ये सब इंसिडेंट्स हमारी किताबों में मेंशन्ड हैं, क्योंकि तब देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस भी काफ़ी, अ, बड़े स्तर पर काम कर रही थी नाइनटीन ट्वेंटीज़ आते आते। लेकिन 1894 में Assam में कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी, कोई भी, अ, एक तरह का पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन या मूवमेंट नहीं था। ये एक किसानों का मूवमेंट था, किसानों ने अपने स्तर पर इसे ऑर्गेनाइज किया था और इसके बारे में आज भी किताबों में कुछ ज़्यादा मेंशन नहीं है। लेकिन Assam के इतिहास में आम लोगों में इस Patharughat मैसेकर की जो इंपॉर्टेंस है वो बैटल ऑफ सरायघाट के बाद सेकंड नंबर की है। सरायघाट की लड़ाई 1671 में हुई थी और उसमें मुगल आर्मी को हराया था अहोम किंगडम की आर्मी ने। तो इस, अ, Patharughat मैसेकर को कई बार बैटल ऑफ Patharughat भी कहते हैं लोग, लेकिन ये कोई बैटल थी नहीं। बैटल कैसे होगी जब सामने दोनों लोगों के पास में हथियार होते हैं तो बैटल होती है। एक तरफ तो यहाँ पीसफुल प्रोटेस्टर्स थे, निहत्थे किसान थे, तो इसीलिए ये बैटल नहीं था। ओके, तो कभी अगर आप पढ़ें battle of Patharughat, Patharughat, so it is not battle of Patharughat but it's the massacre of Patharughat. और ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का एक तरह से प्रिकर्सर है, क्योंकि आप देखेंगे ये इस तरह की घटनाएं नाइनटीन थर्टीज में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में हमें देखने को मिलती है। तो ये pre Congress, pre organised independence struggle वाले एरा का एक इंपॉर्टेंट इवेंट है जहां पर किसानों ने अपने आप को ऑर्गेनाइज किया अगेंस्ट द ब्रिटिश गवर्नमेंट। अब आज उस जगह पर क्या डेवलपमेंट हुआ है? तो देखो 2001 में जाकर वहाँ पर एक मार्टर्स कॉलम बनाया गया। जो फोटो आपको मैंने शुरुआत में दिखाई थी वो मार्टर्स कॉलम, वो जो स्मारक है पत्थर से बना हुआ, वो बनाया गया था आर्मी के द्वारा, और एस के सिन्हा जो Assam के पूर्व गवर्नर थे इन्होंने उसको इनॉग्रेट किया था। और हर साल अब 28 जनवरी को सरकार वहाँ पर एक फंक्शन ऑर्गेनाइज कराती है, ऑफिशियल फंक्शन ऑर्गेनाइज कराती है कृषक शहीद दिवस के नाम से। और यहाँ पर आर्मी का भी काफ़ी बड़ा रोल है, army is also one of the organisers, और इसमें आर्मी ही इस स्मारक को बनाने वाला ऑर्गेनाइजेशन था। ठीक है, तो इस कृषक शहीद दिवस की जो इंपॉर्टेंस है ये Assam की हिस्ट्री में काफ़ी है। और अब जाते जाते आपको बताना चाहता हूँ कि Pathfinder चैनल का official Telegram channel is Pathfinder underscore U P S C. तो या तो आप इस क्यू आर कोड को स्कैन कर लो या फिर Pathfinder underscore U P S C search कर लो। यहाँ पर आपको लेक्चर्स की अपडेट्स और पी डी एफ यहाँ पर मिल जाएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.